हेलो दोस्तों, आप सभी के One Piece manga चैप्टर में एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं chapter 1083 के बारे में, जिसमें हमें रिवोल्यूशनरी आर्मी के बारे में बहुत सी चीजें दिखाई जाती हैं, जिसमें हमें देखने को मिलता है कि इतने लंबे टाइम से रिवोल्यूशनरी आर्मी क्या कर रही थी, जिसकी glimse हम ऑलरेडी लास्ट चैप्टर में डिस्कस कर ही चुके हैं और देख चुके हैं। उसकी वीडियो की लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, अगर आप चाहो तो उसे भी देख सकते हो। इसके ऊपर आगे बात करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको ऐसे ही अमेजिंग एनिमी रिलेटेड कंटेंट देखने को मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। इस चैप्टर की शुरुआत होती है इसके कवर पेज से, जहां इसके कवर पेज पे हमें काफी लंबे टाइम के बाद डोफ्लेमिंगो देखने को मिलता है और उसका रेफरेंस एक बर्ड के साथ दिया जाता है। अब इस चैप्टर का टाइटल है the truth about that day. या that day से रेफरेंस उस चैप्टर का दिया गया है 860 का, जहां हमें लास्ट टाइम sabo दिखाया गया था, जिसके कवर पेज पे हमें क्रोकोडाइल दिखाया गया था और उसका रेफरेंस भी एक जानवर के साथ दिया गया था। तो एक कमाल की फोरशैडोइंग है जो ओडा सेंसेई हमेशा हमें दिखाते ही रहते हैं, इसके वजह से हम उनकी राइटिंग के इतने बड़े फैन हैं। इस चैप्टर की शुरुआत वहीं से होती है जहां लास्ट टाइम ये खत्म हुआ था, कामाबक्का क्विंडोम से, जो इस समय हेडक्वार्टर है dragon का, जिसपे sabo कहता है कि उसने वो तीनों चीजों को अकम्प्लिश कर लिया है जिसके लिए वो आइलैंड से बाहर गया था, जैसे कि सेलेस्टियल dragon के फ्लैग को जला के उनके साथ वॉर अनाउंस कर देना, सेकंड उसने कुमा को भी बचा लिया, एंड थर्ड उसने जितने पॉसिबल हो सकते थे उतने स्लेव्स को बचा के वो अपने साथ लेके आ जाता है कामाबक्का आइलैंड पे ही, जो हम लास्ट पैनल में देख ही चुके थे। लेकिन कुछ भी कहो, दोनों भाई, मैं बात कर रहा हूँ sabo एंड luffy की, बहुत ही ज्यादा डेयरिंग है, क्योंकि लास्ट टाइम हम देख ही चुके हैं कि luffy किस तरह से वर्ल्ड गवर्नमेंट के साथ फाइट अनाउंस कर देता है, वो भी उनके फ्लैग को जला के उनके साथ लड़ाई ले लेता है। लेकिन बड़ा भाई तो और भी ज्यादा कमाल के निकला, उसने सेलेस्टियल dragon के साथ फाइट ले ली है, जो इस समय रूलर कहे जाते हैं। तो एक काफी ज्यादा कमाल की बात है। अब इस पे ये देखना बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा कि इसके ऊपर सेलेस्टियल dragon क्या एक्शन लेते हैं, क्योंकि चुप तो वो भी नहीं बैठने वाले हैं। एंड और तो और sabo ने बहुत सारे गोदाम भी जला दिए हैं उनके, जहां पे वो अपना फूड स्टोर करते हैं, जिसके ऊपर dragon कहता है कि जब तक तुम ये सब काम कर रहे थे, उसने 12 कंट्रीज जहां पे उनका इन्फ्लुएंस सबसे ज्यादा था वहां के रेबल्स को अपनी तरफ कर लिया है, जिसमें से 8 नेशन ने उनका साथ देने के लिए भी मंजूरी दे दी है। उसके ऊपर इवांकोव कहता है कि सा-, 8 नहीं 7, क्योंकि एक ऑलरेडी डिस्ट्रॉय हो चुका है जो कि था लुलिशिया। जिसपे dragon कहता है कि वो सब तो जानते ही हैं हम कि किस तरह वर्ल्ड गवर्नमेंट इन सब चीजों को अपने न्यूज की हेडलाइंस के पीछे छुपा लेती है, लेकिन हाँ बाकी के 7 नेशन ने वॉर डिक्लेयर कर दी है और वो किसी भी प्रकार का टैक्स वगैरह नहीं पे करेंगे वर्ल्ड गवर्नमेंट या सेलेस्टियल dragon को, जो जनरली हर कंट्री को करना पड़ता है। इसके साथ साथ रिवोल्यूशनरी आर्मी ने उन सभी शिप्स को डिस्ट्रॉय करना भी शुरू कर दिया है जो किसी प्रकार का ट्रांसपोर्ट करने का काम करते हैं सेलेस्टियल dragon के लिए, और ये सब वो इसलिए कर रहे हैं ताकि उन सभी को गरीबी का एहसास दिला सके। जिसपे dragon कहता है कि हम उनकी पूरी सप्लाई तो कट ऑफ नहीं कर पाएंगे, लेकिन हाँ उन्हें स्ट्रगल करने के लिए मजबूर जरूर कर देंगे। जिसके साथ साथ वो ये भी कहता है कि उनकी जो असली लड़ाई है सेलेस्टियल dragon के साथ वो अभी शुरू नहीं हुई है। उनकी असली लड़ाई तब शुरू होगी जब सेलेस्टियल dragon Holy Knights को उनके पीछे भेजेंगे। अब इससे रिलेटेड हमें एक शैडो इमेज भी देखने को मिलती है जो shanks की तरह अपीयर हो रही है। वो पूरा shanks का क्रू लगता है और एक काफी लंबे टाइम से ये थ्योरी चल रही है फैंडम के अंदर कि शायद shanks भी एक सेलेस्टियल dragon है। तभी तो सेनगोकू एंड फाइव एल्डर्स इसकी बातें इतनी आसानी से मान जाते हैं जो हमने ऑलरेडी काफी चैप्टर्स में देखी रखी है। अब उस इमेज में टोटल नाइन इमेज हमें देखने को मिलती है और कमाल की बात shanks के क्रू में भी टोटल नाइन मेंबर्स ही हैं। और अगर मान लो वो shanks ना हुआ तो भी वो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग ग्रुप ऑफ पीपल्स हैं, क्योंकि जिसे रिवोल्यूशनरी आर्मी थ्रेट बोल रही है इसका मतलब वो कुछ तो स्ट्रॉन्ग पीपल होंगे ही। लेकिन मान लो जो इमेज हमें दिखाई जा रही है वो अगर shanks की निकलती है या shanks की क्रू की निकलती है तो बहुत ही जल्दी हमें dragon वर्सेस shanks देखने को मिल सकती है manga के अंदर, जो बहुत ही तगड़ी फाइट हो सकती है। लेकिन अभी तक क्योंकि हमें कुछ पता नहीं है कि ये किसकी इमेज हो सकती है तो हम सिर्फ स्पेकुलेशन लगा सकते हैं। लेकिन लेट्स सी आगे क्या देखने को हमें मिलता है एंड आपको क्या लगता है आप comment करके जरूर बता सकते हो। नेक्स्ट पैनल हमें देखने को मिलता है कोबरा की डेथ के ऊपर, जिसमें इवांकोव कहता है कि शायद सेलेस्टियल का अगला जो टारगेट है वो तुम हो सकते हो sabo, जिसके ऊपर वो उसे फ्लेम एम्परर भी कहता है, क्योंकि उसकी एक इमेज हमें न्यूज़पेपर में देखने को मिलती है जिसमें दिखाई देता है कि उसने ही कोबरा को मारा है, जिसके ऊपर इवांकोव उसे कहता भी है कि हमें तुम पे बहुत भरोसा है sabo, लेकिन इस इमेज के पीछे का सच क्या है, जिसके ऊपर रिप्लाई देने से पहले dragon उससे बोलता है कि रिवोल्यूशनरी आर्मी को ये चीज बिल्कुल पसंद नहीं है कि किस तरह से करप्ट लोग जो है गवर्नमेंट के साथ मिल जाते हैं और गलत काम करने लगते हैं। लेकिन कुछ लोग बहुत अच्छे भी हैं जैसे कि कोबरा, वो बहुत ही अच्छा किंग था, जिसपे dragon sabo से पूछता है कि तुम मुझसे कैसे टकराए थे, जिसपे sabo जवाब देता है कि उसे बहुत बुरा लगा जो चीज कोबरा के साथ हुई, लेकिन इससे कहीं ना कहीं बहुत फायदा भी पहुंचा है रिवोल्यूशनरी आर्मी को, क्योंकि उसकी इमेज की वजह से हमारी एक इमेज बन चुकी है कि हम वर्ल्ड गवर्नमेंट के अगेंस्ट फाइट करने वाले हैं, तो इससे हमें सपोर्ट भी मिल रहा है लोगों का। लेकिन इस चीज को गवर्नमेंट ने किस तरह से अपने फेवर में लाने की कोशिश की है वो चीज बहुत ही ज्यादा गलत थी, जिसपे वो फिर इवांकोव की बात का रिप्लाई देने की कोशिश करता है और बताता है किस तरह से वो इमेज के पीछे का किस्सा है, क्योंकि वो इमेज देख के sabo भी चौंक जाता है। और फिर हमें एक फ्लैशबैक देखने को मिलता है जो होली लैंड्स ऑफ गॉड पे देखा जाता है। होली लैंड्स ऑफ गॉड्स पे एक बहुत बड़ा धमाका होता है जिससे सभी सेलेस्टियल dragon डर जाते हैं, जिसके बाद वो मरीन्स को बुलाने लगते हैं और कहते हैं उन सबको खत्म कर दो जिन्होंने ये हमला किया है। जिसके साथ साथ वो Holy Knights को भी बुला लेते हैं, क्योंकि Holy Knights एक तरह से बॉडीगार्ड का काम करते हैं उनके लिए। अब हमें इसके बाद कुरुसु देखने को मिलता है जिसकी क्रो पावर को भी दिखाया जाता है, जो एक तरह की डेविल फ्रूट पावर है, जिसके साथ साथ हमें लिंडबर्ग अपनी बंदूक से बहुत से स्लेव्स को आजाद करते हुए भी दिखाया जाता है। कि इतने में हमें एंट्री देखने को मिलती है फुजिटोरो की, जिसे रोकने के लिए करुसु वहां पहुंच जाता है अपने क्रोज के साथ। एंड दूसरी तरफ हमें गोकू की फाइट देखने को मिलती है मोरेली के साथ। अब इतनी अफरा तफरी देखने के बाद सेलेस्टियल dragon बहुत ज्यादा डर जाते हैं और कह देते हैं कि अगर हम में से किसी को भी कुछ भी हुआ तो हम सबके साथ साथ वाइस एडमिरल वगैरह को भी मार देंगे जो सुनने के बाद वो लड़ना बंद कर देते हैं। अब रिवोल्यूशनरी आर्मी उन पे अटैक तो कर रही है, लेकिन उनको फर्क नहीं पड़ रहा है। दूसरी तरफ sabo कोमा को ढूंढते हुए दिखाई देता है और हमें बोनी भी दिखाई देती है अपने बाप को ढूंढते हुए। लास्ट पैनल में हमें वीवी दिखाई जाती है जो रॉब लुची के साथ खड़ी थी, जिसपे रॉब लुची और सीपी जीरो दोनों ही बोलते हैं कि हम तुम्हें प्रोटेक्ट करेंगे, लेकिन वीवी को उन लोगों पर विश्वास नहीं होता है और जो चीजें शिरोहोशी के साथ हुई है उसके बाद तो बिल्कुल भी नहीं। और दूसरी तरफ हमें किंग कोबरा दिखाया जाता है जो गोरोसाई से मिलने के लिए जाता है, वो भी बिना बॉडीगार्ड के, और चैप्टर यहीं खत्म हो जाता है। अगले हफ्ते हमें इसके आगे कंटिन्यूएशन में देखने को मिलेगा कि उसके साथ क्या होता है। चैप्टर में ये देख के अच्छा लगा कि रिवोल्यूशनरी आर्मी फाइनली गवर्नमेंट से फाइट करेगी और गवर्नमेंट से नहीं तो Holy Knight से तो करने ही वाली है। अगर वो shanks होता है तो ये बहुत ही ज्यादा मस्त फाइट हमें देखने को मिलने वाली है आगे आने वाले पैनल्स में। एंड इसके साथ साथ किंग कोबरा के लास्ट वर्ड्स क्या थे वो भी हमें सुनने को मिलेंगे। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको ऐसे ही मोर अमेजिंग कंटेंट देखने को मिल सके। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।